नमस्कार विद्या दिमित्रों तपवन साइन्स एकेडमी मा आपनो हादीग स्वागत छे आजे आपने दोरण अग्यानी अंदर सजी विश्वमा जे बाकी रहेला जे सजीवना लक्षणों छे तेना विश्व भियास करीशू तो सवती पैल्लू लक्षण आपने भणी गया ग्रुद्धी त्यार बाद बीजू लक्षण भणी गया प्रजनन अवे आपने त्रीजू लक्षण भणी शू आजे चया पचय आजे चया पचय जे छे ते चया पचय ए बै शब्दन बने लो छे चय प्लास अपचय चय केजी ने इंगलीश मा एनाबॉलीक केवामा आवे अने अपचय केजी ने इंगलीश मा केटाबॉलीक केवामा आवे छे तो चय एतले सू थाई के नाना नाना अणुओ बेगा मडी ने एक मोटा अणुणो निर्मान करे तो एने चय केवामा आवे छे अने अपचय एतले सू केवाई के मोटा अणुओ तूटे छे अने तूटी ने नाना अणुओ मा फेरवाई छे चय एतले सू थाई नाना नाना अणुओ बेगा मडी ने मोटा अणुबने छे एक एक एकजाम्पल लापू के एमीनोऑ ऐसीड भेगा मडी ने प्रोटीन निर्मान करे छे अने जारे नाना नाना अणुओ बेगा मडी ने मोटा अणुणू निर्मान करे तो ए प्रक्रिया माँ एनर्जी नी जरुर पड़े छे अपचाय के जने कैटाबॉलिक केवामा आवे छे कैटाबॉलिक एले सुथाई के मोटा अणूनु तूटवू अने तूटी ने एने नाना अणूमा रूपांतर थवुते प्रक्रियाने चयापचाय केवामा आवे छे अणुओ बने छे अने बन्या पची आपणने शक्ती नी जरू पड़े छे तो ये शक्ती बल काथी मेडवे छे ए मोटा अणुओ तूटे छे अने परिणाम स्वरू आपणने शक्ती मड़े छे अवे अपणे वाद करिये के चाया पचै जे छे ए सजीवो नी एक लाक्षन इकता छे सजीवो नी लाक्षन इकता छे अवे बधात सजीवो छे तो बधात सजीवो रसाइनोंना बनेला छे जेमके प्रोटीन, विटामिन, एमिनो एसीड, शुगर, सेवीरीते दरेक सजी उजे छे, लिपीड, रसा योणोना बनेला होई छे पची उच्चे कक्षाना प्राणी उने पन क्यामना वाद करो तो ए आरीते रसा योणोना बनेला होई छे अवे आ जे जयवीक अनुओ जे छे, एसु थाई छे, आ जे जयवीक अनुओ छे तो अवे विटामिन छे, प्रोटीन छे, त्यार बाद लिपीड छे, शुगर छे तो ए ने जुगिवाई छे, एवा बधा अनुओ ने जयवीक अनुओ छे तो एवा जयवीक अनुओ मा परिवर्तीत करवामा आवे छे इटले केसु थाई छे, क्या कारबन, हाइट्रोजन, ओकसीजन बधा मडी ने सु करे जैवीक अणूँओ छे तो इनू निर्मान करे छे तो आ रिते परिवर्तित करवा मा आवे छे अने सुझ होई छे कि आ प्रकारनू परिवर्तन आ जे जैवीक अणूँओमा जे परिवर्तन थाई छे तो आ प्रकार नुँ परिवर्तन ए सूज होई चे रासा याणिक के पची चया पच्चाईक प्रती क्रियाओ छे एटले के सूज थाई चे के मोटा अणूनू नानू मारू पांतर तो आ रिते आ बदी रासा याणिक प्रक्रियाओ चालती रहे चे तो रासा याणिक प्रक्रियाओ केम ठाई चे तो रासा याणिक प्रक्रियाओ जे चे ते जल्वी अणूँमा परिवर्तन लावे छे एटले के सूथाई के जो मोटा अणू होई तो मोटा अणूने नाना अणूमा फेरवे चे मुर्टा अणोंने नना अणों मा फिर्वे छे तो आ रिते रासा आयानिक प्रक्री आओ छे एदले के चया पचाईक प्रक्री आओ छे तो चया पचाईक प्रक्री आओ छे तेना द्वारा बदा जे जैवी कणों ओ छे तो एमा परिवर्तन आवे छे आपणा सरीर मां ज्यारे आपणने शक्ती नी जरूर है ने तो ये शक्ती नी जरूर याद पूरी परवा माते आपणा सरीर मां रशा याणी प्रक्रिया थाई छे जेम के आपणे खोराक खाईये छे तो खोराक मां सु होई छे शरक्रा मड़े छे तो ए शरक्रा जे छे तेने सु केवाई जय भी कणू के ज्यारे पण आपणे शरक्रा खाईये के आपणे एनरजी नी बहुत जरूरियात होई छे शक्ती नी जरूरियात होई छे तो चया शक्ति मुक्त थाई छे अन्य एबश मुक्त थाईली शक्ति छे के जेनो उप्योग आपडे कारिया करवा माठे करिये छे तो आरी ते राचाया पचै क्रियाओ छे के जेना द्वारा आपणे शक्ति मडे छे बद्धीज वनश्पती होई प्राणी होई के पच्ची शुक्ष्म जीवो जेम के फूग बैक्टेरिया प्रजीव बद्धाज आपणे के ने पांच स्रुष्टी माना बद्धाज सजीवो जे छे ते आ चया पचई क्रियाओ दर्सावे छे तो सर्वाडो एम कई सक्ये के चया पचई तो चया पचई के ने आपणे एवो कई शक्ये के आपणा शरीर मा थती बद्धीज रासा याणी रासा याणी क्रियाओ नो शर्वाडो छे अपणा सरीर मा बद्धी रासा याणी क्रियाओ नो शर्वाडो एटले एमेन एसु के वाई कै चया पचै के शरक्राना अनुनु निर्मान थवू, निर्मान थया बाद ए अनुनु तुटू, ता बधी जे प्रक्रियाओ थाई छे, के एमीनो एसीर जे छे, तो एमीनो एसीर भेगा मडीने प्रोटीन बनावे, पची जरूरिया थो इता प्रोटीन ना अनुन तुटे छे, ता बधी प्रक्रिया जे छे तो एने सु केवाई रासा यानी प्रक्रिया ओ केवामा आवे छे आपड़ी जे कारिय करवा माटे जे शक्तीनी जरुरिया थाई ने तो इना माटे आ चया पचैनी क्रिया थाई छे तो आ बद्धात सजी ओमा जुवा मडे छे एवु एक पन अपवाद न थी के जे मां चया पचाई जोवा मर्तू न होई तो परिणा में सुखेवाई चया पचाई ने सजीवनों परिपूर्ण लक्षण केवा मां आवे छे परिपूर्ण लक्षण काई के आपड़े आ चया पचाई बढ़िणा तो चया पचाई दर्रेकी दर्रेक सजीवां जोवा मरेचे एवो 21 पंड सजीवन थी के जे मां आ चया पचाई जोवा मर्से नई इवन दरेक सजीव जे कोशो न बनेलो है ने कोशो मा आवी दिते सतत तच क्रिया वो चालती रहे छे जेमके ग्लाइकोलिपीडना निर्मान थवानी क्रिया, फोस्फलिपीडना अनुन तोडवानी क्रिया द्रवी लितिया बदि कृएया ने सु केवाई परीपूर् न लक्षन केवामा आवे है । shy परवूर चोई न क कीवाई હોઈને તો ત્યારે હમે સેશુથાઈ છે વૃદ્ધ્ધી થાઈ છે जेम के नानु बाड़क तो नाना बाड़क मा सु थाई चे बद्धी वस्तु नवी बने चे बदा जे जैवीक अनु वस्तु थाई चे ए जेम जेम खोराक खाई चे तो एम तेम जेम जेम ए खोराक खासे तो एनामा ए वस्तु बने चे निर्मान पामे चे तो परिणामे एनी ज्यारे अपचैनु प्रमान चोई करता वधी जै। । ज्येम केसू थाई छे। आपणे ज्यारे पण व्रुद्ध थाई ये। बराबाँ गर्डा व्यक्ती छे। तो गर्डा व्यक्ती खोराक खाइतो छे। पण एना मा एकलू पाचन नती थात। एतले सु थाई दीरे दीरे एने गसारो लागे छे जारे पन चैनु प्रमाण अपचै करता वधारे होई तो वरुद्धी थाशे अने अपचैनु प्रमाण एतले के पाचननी क्रिया ओची थाई जाई पर बराबर पाचरनी क्रिया ओची थाई जाए तो त्यारे गसारों लागे छे अर लेप गसारों लागे परिणा में जेते व्यक्ति मृत्यू तरव जाई छे तो आट्ती वस्तु तमारे तमारी बुक मां लखी देगी अब आपड़े चोथो लक्षन समझे के परियावरण निया उत्तेजना उत्तेजनाओ सामे प्रतिक्रिया परियावरण उत्तेजनाओ सामे प्रतिक्रिया इटले सु थाई के जेते सजीव प्रकाश होई प्रापाणी होई तापमान होई अन्य सजीव होई के प्रदुशक होई बरबन आप बन्ने सामें प्रतिक्रिया आपे छे जेम के आपणी वाद करिये तो बहुत अड़को होई तापने सुथाई चाईडा मा चायला जहिए तो अवे सुरिया मुखी नी वाद करिये तो सुरिया मुखी सुथाई जे दिशामा प्रकास होई देज दिशामा सुरिया होई तो ये दिशामा ए वड़े छे तो एवी रित बिंद कि आतम दों संसें साथ चुम तो पवर के ठीच परें और बोतं पवर के रेंड़िमें सरी सीही आपने शो करें मोडा पर हाथ मुखी ड़िये का तो रूमाल बांदी ड़िये ते परियावरण सामेशो केवाई प्रतिक रिया आपेली केवाई छे तो ए रीते दरेक शर्जी उजे होई ने ते पोता नी आसपास नी परिस्तिती आसपास नी परिस्ति के परियावरण प्रत्ये नी अनुभूती ना आविश्कार नी शम्ता अने अने परियावरणिय उत्तेजिना सामे प्रतिक रिया दर्शावे छे एले दरेक सजीव जे जग्याई रेतो होई ने ते ए पोता ना आसपास ना परियावरण थी ए सुकेवाई चे वाक्केप जोई छे अने एने अनुरूपज ए सुकेवाई चे अनुकुलन साधिले छे प्रतिक रिया आपे छे कारण के दरेक सजीव जे चे ते सव्वेदन अंगो धरावे छे अने ए सव्वेदन अंगो ध्वारा ए फरियावरण नी अनुबूती करी शके छे जेम के बहु थंडी लागे तो आपड़ू सरीर कई देख के बहु थंडी छे तो आपड़ा सरीर होई के अन्य प्राणी होई के वनश्पती होई दरेक माच एवा सव्वेदन पॉइंट होय चे के जे आज पासना परियावरण नी अनुबूती करावे छे जेम के वस्वेदन अंगो आवेलाज होई चे के जे परियावरण नी अनुबूती करे छे जेम के वनश्पती अने प्राणी बन्नेज प्रकाश पाणी तापमान प्रदू शको वगेरे जीवा जे बह्य परिबड़ों से छे तो एनी सामेसू करे छे प्रतिक्रिया आपे छे के जेम के बहु गर्मी पड़े तो घरमा एशी चालू करी दहिये छे एव लागे के बहु धुमाडों छे तो ता आपड़ी आपड़े जत्ता रही है का तो मोड़ा पर सु करे छे आपड़े दुमाल बांधी दहिये छे तो एवी रीते दरेक वनश्पती नीवाद करे तो सुर्या मुखी किजे सु करे छे सुरियानी सामै फरेचेstad या ड़ीते दरेक सजीव जे छे ते परियावरण सामै परतिक्रिया आप্पे छे ताप्मानी अनुबुथी ना अधारे दरेक सारिर आपड़े कहिए के जेम के अमुक चे प्रूट छे ठंडा वढना अपृधष्माद थाई छे तो थंडा तापमान मांच अमुक वनस्पती उगे चे जो एने घरम तापमान मां उष्ण कर्टी बंदेरिया मां लावी दे ते उखती न थिके कारण के वनस्पती ए तापमानी अनुभुदी करे चे अनि एना अधारे व्रुद्धी करे चे तो आरी ते आधी कोश केंद्री थी लईने बैक्टेरिया थी लईने सु कोश केंद्री सजीओ दरेक सजीओ परियावरन प्रत्यानी अनुभुदी करी शके चे अने एने आधारे प्रतिक्रिया दर्शावे चे त्यार बात आपड़े पाच्मू लक्षन जोईए पाच्मू लक्षन कईउचे तो सभान्ता सभान्ता ए दरेक सजीओ नुँ समपूर्ण गुन्धर्म चे एदले के परिपूर्ण गुन्धर्म चे तो केम अवे जेमके आपड़े वाद करिये के रूत्तू सववर्दित बनस्पति अने प्राणियों ए सु करे छे अम्मुक प्रजनन करे छे तो बो बोट्तू सववर्दित बनस्पति अचैने इसा मईध है के जेमके उना आड़ामा कई बनस्पति उगे तो कैरी पट्कुलर्स्थू माच ए बनस्पति पर्ण आपे छे तो ए बी बनस्पति प्रजनन mor़ित के सब्वाद और सफान संदन चुष्ण प्रहें सबंप्रोग को तो मितेयों। चुह तो लला नोिकान भधीनली यहीं तुन अक्याच कट बेकी सब्सक्राता में सब्सक्सक्राप द्रोपिर नेको पर्लपें आप्वाद सोर चुह्ष्ण अने प्राणियो ता बन्ने प्रकार ना जे सजीवो छे तो बन्ने प्रकार ना सजीवो ना प्रजनन पर प्रकाश अउधी नी असर थाई चे प्रकास अउधी एतले के वनस्पती ने जोईतो प्रकास नो समय गाडो तो एने प्रकाश अवधी किवामा आवे चे दरेक वनस्पती चे तो एने एक सर्खो प्रकाश जोयतो होतो नथी इवन दरेक प्राणी ओने पण एक सर्खो प्रकाश जोयतो होतो नथी अवे अहमुक प्राणी जे छे ते जबके देड़को एसु करे छे ने थंड़क वालू तापमान जो ये तो ए वर्सादनी रूतुमा बार आवे छे नहीं तो एसु थाई ए बहुत थंडी भी शहन नती करी शकतो नहीं बगर्मी संत करी शकतो एटले एसु थाई ए ग्रिश् सकतो आदनी रूतुमार्ड़ एसु प्रजनन करे छे तो एवी रिते दरेक सजीव होई तो दरेक सजी्व नो एक प्रजनन समय गालोई प्रजनन नो एक ताइम होई तो एज़ सीजन मा ए प्रजनन करे छे तो रूतुकिझेश्ньम के Mindλι ये उह बगर्मिया अज प्रजनन कर आस्पास ना परियावरण थी केवा होई चे वाकेफ जोई छे जागरूत जोई चे एने केवा जवानी जरुव पड़ती न थी फक्त बराबन मानवीज एवो छे ने के ए बहु एक्टिव छे लेके आप मेलेज जागरूत जोई छे मानवीज एवो एक मात्र सजीव छे के जे आप मेलेज जागरूत जोई छे एने सु केवाई स्वयम सभानता धरावे छे एने खबर चे के क्यारे कई सीजन आव से अने एने सु करवानू छे एने आसपास ना परियावरण वी से अन्यल सजीव नी कमपेर मा गणी ए जागरूत धरावे छे कारण के मनुष्य छे तेमा मगज बव विक्षित छे एटले के पोतानी जाते बव बदी वस्तुने लईने सभानज होई छे तो एना परिणाम स्वरूप दरेक सजीव वज आ सभान तानो गुण धर्म धरावे छे एटले आने सजीव नू समपूर्ण गुण धर्म कई शकाई छे तो अहीं आपड़ा सजीव ना लक्षणों पूर्ण धिया तो तमने एक्जाम मा गणीवार एरितना भी प्रश्ण पुछाई शके के व्रुद्धी विशेवर्णन करो, क्या तो पची प्रजनन विशेवर्णन करो, क्या तो पची एक्जाम मा एरी ते पन पुछाई शके, आजे व्रुद्धी औने प्रजनन छे, ते त्रोन माक्स नो क्वेश्चन छे, औने आपणे आजे जे त्रोन लक्षनों भैना, ते बे माक्समा पुछाई शके, घणी वार तमने ए रितना पी पुछाई शके, कि सजीवो ना कोईपण बे विशिष्ट लक्षण विश्वे समझाओ, तो तमे तमारा अनुशार कोईपण बे लक्षणों लखी शको, तार इते पन तमने पुछाई शके छे, तमारी जे चौप बिख्षित अने बाहिया उत्तेजनाओ सामे, क्रतिक्रिया डाखवानिशम ता धरावे चे, तो ए समझाओ, दरेक सजीवो ने, तो दरेक सजीवो, एमा एक आयोजन थेलू होई चे, एक आयोजन स्तर आवेलू होई चे, अने ए आयोजन स्तर द्वारा संपूर्ण दरेक सजीवो जे होई, तो दरेक सजीवो सु करे चे, एक आयोजन स्तर धरावे चे, तो ए आयोजन स्तर छे, कि जेना द्वारा संपूर्ण सजीवनू निर्मार थाई चे, तो एव भी केवाई चे, कि आयोजन ना उच्च्य स्तर, ए सजीवनू एक गून धर्म चे, तो ए समझावी दो, के जैम के पर्मानु पर्मानु वच्चे अंतरक्रिया थाई छे पर्मानु वच्चे तो पर्मानु वच्चे अंतरक्रिया थाई छे अन्ने अंतरक्रिया थाई ने अनु अनु निर्मान थाई छे त्यार बाद एजे अणुव चे तो अणुव वच्चे अंतरक्रिया थाई छे अने अंतरक्रिया थाई ने महा अणुव नू निर्मान थाई छे महा अणुव बेगा मडे बेगा मडी ने अंगीका नू निर्मान करे क्यार बाद आजे अंगी काओ वच्चे आंतरक्रिया थाई अने कोश नू निर्मान थाई कोशो भेगा मड़े एटले पेशी नू निर्मान थाई एटले के तमा चौपडी में यह आपेलू छे के पेशीयो ना जे गुण धर्म चे तेनू बंधारण मा रहेला कोशो भच्चे थती आंतरक्रिया थे एटले के पेशीयो चे ते कई हसे तेनो आधार एटले के जे पेशी नो गुण धर्म चे तो एनो आधार तीना मा रहेला कोशो पर छे जेमके जलवाहक पेशी तो जलवाहक पेशी से नूँ वहन करे छे पाई नूँ वहन करे छे वनश्पति मा तो एना मा कया कोशो आवेला छे जलवाही निकी जलवाही तंतू तो एवी रिते अलग अलग जलवाही नी जलवाही नीकी एवी रिते कोशो आवेला छे तो पेशी जे गुण धर्म चे तेना बंदारण मा रहेला कोशो पर आधार राखे छे एवी रीते आ जे पेशी चे तो पेशीयो भेगी मड़ीने अंगनु निर्माण करे छे पची अंगो भेगा मड़ीने अंग तंत्रनु निर्माण करे रहे छे लेके अंग तंत्र चे तेनु बंदा अंगो धरावे चे तेना पर रहलू छे, जेम के, मोख अननली जठर आतरडू मडासे, एवेगा मडीने सेनी रचना करे चे, अंग तंतरनी रचना करे चे, एवे रिते जुदा जुदा अंग तंतर, इलेके पाचन तंतर, स्वसं तंतर, रुदिराबिशरन तंतर, प्रजन त तंत्र अंतस्यात तंत्र विस्ट में ब्धं अलग अलग तंत्र वेका मड़ी ने संपूर्ण सजीव नूँकि निर्मान करें ज्यूर्ण सम्पूर्ण सजीव भेका मड़े कफ्यत जाति Saats universo निर्मान ठां जुदी जुदी जुदा Barca जाथी ना सजियो पेगा मड़े तो वस्ती नुँ निर्मान थाई अवे वस्ती लेके वस्ती धेगी मड़ी ने एक समाज नु निर्मान करे समाज के जे मा जैवीक अने अजैवीक घटको बढ़नेवावी जए एतले निवसन तंत्र बने छे तो आ रिते दिवसंतंत्र के जे क्या जोवा मड़े छे जमीन पर के द्रश्य ब्रूमी आ रिते संपूर्ण जीवावरण के जेनू निर्मान थाई छे एक पर्मानु माथी संपूर्ण जीवावरणनू निर्मान थाई छे तो आ जे एक रमशह गटना छे तो एने सु केवाम आवे छे, संगठन सर अत्वा तो आयो जन सर केवामा आवे छे, ने आ रिते सजीवनू निर्मान थाई छे, तो आ जे आयो जनन जे उच्छ सर छे, तो ए आंतर क्रियाओ नलिदे थाई छे, एले के अणों वच्छे आनतर क्रियात थाई, तो परमाणू, महाणू निर्माण थाई, महाणू वच्चे आंतरक्रिया थाई, तो अंगीकाणू निर्माण थाई छे, तो आजे दरेक जे संगणात्मक स्तर छे, आनेसु केवामा आवे छे, आजे आपड़ा खुँ भईणा, तो आनेसु केवामा आवे छे, संगणात्मक जटील तानी श्रेणी के भामा आवे चे तो आ जे संगठात्मक जटील तानी जे श्रेणी चे तो आ जे श्रेणी चे तो ए एक क्रम मा आवेली होई चे तो आरी विजी ते दरेक सरे संगठात्मक नी जटील तानी श्रेणी नी क्रम मा आ गटना ओ साची जुवा मड़े चे चरता क्रम नी वाद करिये के पची उतरता क्रम नी वाद करिये ओके अनु ओ छुटा पड़े तो पर्मानुत बनाव से महा अनु छुटा पड़े तो इमा अनु जुवा मड़े तो आरिते चरता करम के उतरता करम, दरेक जग्याये एक सरकीज गटना जुवा मडे छे, तो आरेक सजीव जे छे ते पोतानी जाते स्वयम जनिच छे, पोतानी जाते विकास पामें छे कोशो कोश्विभाजन करने पेशी बनाऊ से, पेशी अंग बनाऊ से, अंग तंत्र बनाऊ से, तो आ रीते पोतानी जाते स्वयम विक्षित थाई छे, और बहईय उत्तेज ना सामें प्रतीक्रियाव के चे, तो आवी रीते बद्धी वस्तु जे चे, ते सजीवो पर अशर क द लगो चक्रते करे चें। तो आ रितें दर्यक्षीवर सजीवर बततर्या चें जनीन द्रव्य तरीके DNA आवेलो नहीं होई छे। तमारे जे आ पेरेग्राफ छे। तो आपेरेग्राफ वक्त तमारे एक मांस ना क्विशन माते करवाँए। आज ये आखो पेरेग्राब चे लक्षणों पछीनों ए तमारे फक्त एक माक्स ना फ्वेशन्स माटेज करवानू रेसे। लॉंग फ्वेशन्स माँ पुछासे नई। तो ये आपणों टॉपिक पूरो थाई चे अवे नेक्स्ट लेक्चर माँ आपणे नवा टॉपिक ती शरुवात करीशू।